नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल INDIAN BIKE. दोस्तों वीडियो के आखिर में आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ो, वहां पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा।
Suzuki Gixxer SF single channel ABS 155cc BS6 FI model, colour glass sparkle black. Features इस बाइक में आपको जो मिल रहा है, ultra light and powerful 155 cc engine, aerodynamic design, ABS, fuel injection technology, LED headlamps, clip on handle bar, split seat, digital instrument, twin muffler, LED tail lamp, rear tyre hugger, stiffer front suspension, wider tyre, split seat and grab rail. Bike के साथ कुछ एक्सेसरीज अवेलेबल है, अगर आप चाहो तो इंस्टॉल कर सकते हो, जैसे कि tank graphic, DC socket, seat cover, tank protector, smoke visor, saddle bag और मिरर वाइजर। दोस्तों मैं अगर मैं कहूं तो इस बाइक में नया क्या है तो बस इसमें कॉस्मेटिक चेंज है और कुछ नहीं। अगर आपको ये मॉडल पसंद है तो आप मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट से हो तो प्लीज़ श्री सुजुकी शोरूम में विजिट ज़रूर करना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप ज़रूर पढ़ लेना, वहाँ पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा, शोरूम कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी भी। गो मैसेज के साथ इस बाइक में आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल मिल रहा है और इसमें आपको जो फीचर्स मिल रहा है, speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, tachometer, show gear number, malfunction indicator, interval oil change, time, side indicator, warning indicator, ABS और हाई बीम। तो सारा जो कुछ है आपको इसी डिस्प्ले में देखने को मिल जाएगा। बाइक की फ्रंट सस्पेंशन में आपको यहाँ पर मिल रहा है 41 mm dia telescopic stiffer front suspension और इसमें जो डिस्क आपको मिल रहा है इसमें 266 mm डिस्क विथ बाइब्रे की तरफ से सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। और इसमें जो एलॉय व्हील है फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील आपको मिलता है और उसके ऊपर रेड पिन स्ट्रिप में आपको यहाँ पर मिलता है रेड पिन स्ट्रिप। और साथ ही टायर में आपको इसमें मिलता है hundred by eighty seventeen inch radial tubeless tyre. और दोस्तों ये टायर ऑल वेदर टायर आपको मिलता है इस बाइक के साथ फ्रंट साइड में। और अगर मैं रियर सस्पेंशन के बारे में आपसे कहूँ तो रियर में आपको मिल रहा है swing arm monoshock seven step adjustable rear suspension और ये रेड कलर में है। और दोस्तों सब्सक्राइब बटन भी रेड कलर का है। और यहाँ पर देखिए आपको मिलता है जो डिस्क रियर साइड में, इसमें एबीएस तो नहीं है लेकिन इसमें आपको मिल रहा है 220 mm डाया डिस्क देखिए। और बाइब्रे की तरफ से ब्रेकिंग सिस्टम है रियर साइड में भी, लेकिन इसमें एबीएस नहीं है और डिस्क काफ़ी मोटा है। और इसमें आपको रियर साइड में मिल रहा है वही फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील और उसके ऊपर मिलता है रेड पिन स्ट्रिप। और साथ ही इसमें जो टायर आपको मिल रहा है 140 by sixty seventeen inch radial wider tyre, all weather tyre.
इस बाइक की ब्रेकिंग सिस्टम में दोनों तरफ ही, मतलब कि फ्रंट साइड में और रियर साइड में आपको बस डॉट फोर ब्रेकिंग ऑयल का इस्तेमाल करना है। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा है दोनों साइड में ऊपर और नीचे डॉट फोर ऑयल का इस्तेमाल आपको यहाँ पर करना है। बाइक की साइलेंसर में आपको यहाँ पर मिलता है क्रोम फिनिश ट्विन मफलर, जो देखने में एकदम यूनिक है और बहुत ही आई कैचिंग है। और दोस्तों इसका साउंड भी बहुत ही बढ़िया है। बाइक की राइट साइड में यहाँ पर fully metal handle end bar weight के साथ engine kill switch on switch और सुजुकी इजी स्टार्ट सिस्टम मिलता है। और साथ ही थ्रॉटल ग्रिप बहुत ही सॉफ्ट है और ब्रेक भी बहुत ही सॉफ्ट है दोस्तों। बाइक की लेफ्ट साइड में आपको fully metal handle end bar weight के साथ एक सॉफ्ट ग्रिप मिल रहा है। यहाँ पर देखिए कितना नरम है और बहुत ही सॉफ्ट है दोनों तरफ के ही ग्रिप। और साथ ही इसमें जो क्लच का इस्तेमाल है बहुत ही सॉफ्ट क्लच आपको यहाँ पर मिलता है। साथ ही यहाँ पर high beam low beam switch, side indicator switch और यहाँ पर हॉर्न स्विच मिलता है। और साथ ही येलो कलर में पास बाय स्विच आपको यहाँ पर मिल रहा है दोस्तों। और देखिए क्लच कितना सॉफ्ट है, बहुत ही सॉफ्ट क्लच है और क्विक रिस्पॉन्स है क्लच का। ठीक है, और यहाँ पर देखिए रियर व्यू मिरर भी बिल्कुल स्पोर्टी है और ग्लास भी एकदम क्रिस्टल क्लियर है दोस्तों। बाइक की इंजन में सुजुकी इको परफॉर्मेंस के साथ आपको मिल रहा है four stroke single cylinder air cooled S O S C two valve A five B S six engine, displacement 155 cc, maximum power 13.6 PS at the rate 8000 RPM, maximum torque 13.8 newton metre at the rate 6000 RPM, bore 56 mm, stroke 62.9 mm, starting system electric, transmission type 5 speed manual transmission. और यहाँ पर गियर सिस्टम है 1 डाउन 4 अप। देखिए यहाँ पर है आपको मिल रहा है 1 डाउन 4 अप गियर सिस्टम। और साथ ही यहाँ पर आपको राइडर फुट रेस्ट में मिल रहा है एक rubber foot rest, metal ankle guard और सिंगल स्टैंड और डबल स्टैंड। और राइट साइड में भी आपको सेम मिलता है वो ही। देखिए राइट साइड में यहाँ पर फुल्ली मेटल एंकल गार्ड और राइडर फुटरेस्ट में आपको रबर मिलता है, लेकिन ब्रेक के ऊपर आपको कहीं भी रबर नहीं मिलता है दोस्तों। बाइक की लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर मिलता है फुल्ली मेटल साड़ी गार्ड और साथ ही एक लेडीज फुटरेस्ट भी मिल जाएगा। यहाँ पर टायर प्रेशर है, आपको इसको हमेशा रखना है, इससे माइलेज और ब्रेकिंग दोनों ही बेहतर मिलेगा। चेन में आपको मिलता है ओ रिंग चेन, साथ ही यहाँ पर आपको मिल रहा है एक मड गार्ड और रियर साइड में आपको यहाँ पर मिलता है फाइबर मेड रियर हगर। आइए दोस्तों अब हम बाइक की सीट के बारे में जानते हैं। देखिए स्टेप अप सीट आपको इस बाइक के साथ मिलता है और साथ ही ये सीट बहुत ही सॉफ्ट है, राइडर सीट और पिलियन सीट दोनों सीट ही बहुत ही सॉफ्ट है। और इसमें जो आपको एक स्प्लिट ग्रैब रेल मिलता है ये भी फुल्ली मेटल है और देखिए कलर फिनिशिंग कितना ग्लॉसी है और बहुत ही मजबूत है। और साथ ही इस बाइक के साथ आपको पिलियन फुटरेस्ट में मिलता है फुल्ली एल्यूमिनियम मेड फुटरेस्ट, दोनों तरफ ही राइट साइड और लेफ्ट साइड में देखिए। और साथ ही ये बॉडी के फ्रेम के साथ आता है, देखिए मतलब कि बिल्कुल हेवी बिल्ड क्वालिटी इस बाइक के साथ आपको मिल रहा है। और लाइट में रियर साइड में आपको मिलता है फुल्ली एलईडी बैकलाइट, ठीक है, इसमें कोई अपडेट नया नहीं है, वही सेम लाइट है। और साइड इंडिकेटर्स अभी भी चारों बल्ब ही है दोस्तों। और यहाँ पर आपको मिलता है रियर साइड में देखिए एक नंबर प्लेट लाइट जो रात के अंधेरे में प्लेट को रोशनी देता है। और अगर मैं फ्रंट साइड हेडलाइट के बारे में आपसे कहूँ तो देखने में एकदम aggressive है यार, मैं क्या कहूँ। देखिए इसी से बाइक बिकता है, बहुत ही यूनिक एक डिज़ाइन है और ए एच ओ हेडलाइट है, मतलब कि ऑटो हेडलाइट ऑन। बाइक की ground clearance 165 mm, seat height 795 mm, curb weight 148 KG। Top speed है इस बाइक की 125 किलोमीटर पर आवर। पेट्रोल कैपेसिटी है 12 लीटर और आपको ये बाइक माइलेज दे देगा लगभग 50 किलोमीटर पर लीटर। और ये बाइक की जो एक्सेलरेशन पिकअप है दोस्तों 0 टू 100 जस्ट 15.8 सेकेंड, हुआ ना एक दमदार बाइक। और इस बाइक के साथ आपको बैटरी मिलता है मेंटेनेंस फ्री 12 वोल्ट 3 ए एच। और इस बाइक की जो एक शोरूम प्राइस है in my district Berhampur Murshidabad one lakh twenty seven thousand four hundred thirty two rupees now. तो दोस्तों आपको अगर ये बाइक खरीदना है तो आपको आना पड़ेगा वेस्ट बंगाल में बहरमपुर मुर्शिदाबाद सिटी में श्री सुजुकी शोरूम में। और दोस्तों आपको अगर ये छोटा सा अपडेट पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको कुछ जानना है तो कमेंट भी ज़रूर कीजिए नीचे। Thank you.